नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज का जो हम लोगों को टॉपिक जो है, जो हर टाइप का वी एस टीज, मतलब 32 बीट बोलिए, 64 बीट बोलिए, कोई भी वी एस टीज का कैसे हम लोग Cubase में और Nuendo में हम लोग इसको दिखा सकते हैं। नॉर्मली इसका ऊपर हम छोटा सा एक वीडियो पहले भी दिया था, तो शायद आप, आप लोगों ने देखा नहीं, तो हम उसको रिपीट कर रहे हैं, थोड़ा डिटेल में रिपीट कर रहे हैं। तो जब हम लोग कोई आ, किसी से VST ले लेते हैं और जान पहचान का हिसाब से बहुत सारा लोग हार्ड डिस्क भर के VST दे देते हैं, मगर वो लोग हम लोग हम, उसको हम लोग यूज़ नहीं कर पाता है ठीक से, मतलब हम लोग इंस्टॉल तो कर लेते हैं, मतलब दिखाते नहीं है वो। तो ये किस लिए होता है, क्यों होता है, तो इसका बारे में आज का आज का टॉपिक है। तो देखिए, normally VST virtual studio technology, virtual studio मतलब वर्चुअली साउंड आप लोगों का कंप्यूटर में रहेगा, तो वर्चुअली आप लोग कंप्यूटर में कंप्यूटर से साउंड लेके काम कर सकते हो। जैसे कि एक Cubase हम खुला है, इसमें हम एक VST लोड के इसके ऊपर हम देंगे, जैसे कॉन्टैक्ट के VST है, तो इसमें आप लोगों को देखना पड़ेगा इसका वर्जन अभी कितना है। तो ये देखिए 5.8.1 R43, तो ये वर्जन है। तो ये वर्जन का हम लोग अगर अपडेट करना चाहते हैं तो डायरेक्टली जिसका पास कॉन्टैक्ट है वो डायरेक्टली अपडेट हो जाएगा, ऑनलाइन से अपडेट हो जाएगा। और जिसका पास ऑफलाइन अपडेट का ऑप्शंस है, मतलब आप लोग कॉन्टैक्ट प्लेयर को अपडेट करना चाहते हो और इसको 6 बनाना चाहते हो, तो उसके लिए क्या है, उसको वो क्या आएगा कि नहीं आएगा। पहले हम बोल दे रहे हैं कॉन्टैक्ट प्लेयर एक ऐसा प्लेयर होता है जिसमें दो टाइप का ही सपोर्टिंग रहता है, जैसे कि 32 बीट का सपोर्ट भी रहता है और 64 बीट का सपोर्ट भी रहता है। मतलब जिसका पास Cubase 10 है उसका पास भी चलेगा और 32 बीट जिसका पास है आ, मतलब Cubase 5 है उसका पास भी चलेगा। तो ये दोनों जगह किधर से हम लोग चूज करें, बेसिकली दोनों जगह है किधर। तो सी का अंदर ये जो प्रोग्राम फाइल्स बोल का ओनली लिखा है ये है 64 बीट का, और ये प्रोग्राम फाइल 86 बोल का जो लिखा है ये 32 बीट का। तो इसका अंदर कॉन्टैक्ट का क्या हम लोगों को दिखाना पड़ेगा, मतलब क्या हम लोगों को उसको मतलब मार्क करना पड़ेगा जो हाँ इसको ऑन करो, अप्लाई करो, तो वो है DLL file, dot DLL, extension DLL होगा। जैसे कि हम दिखाते हैं प्रोग्राम फाइल्स के अंदर हम लोग जाते हैं, स्टेनबर्ग्स नहीं तो VST plugins के अंदर जाते हैं। देखिए सभी का जितना सारा है सब लास्ट में DLL बोल कर लिखा है, DLL। तो ये DLL क्या होता है, इसका अंदर डेटा होता है, वो वही डेटा काम करता है और वही डेटा Cubase सपोर्ट करता है, Nuendo सपोर्ट करता है, DAW सपोर्ट करता है। और DAW बोलने से होगा नहीं, होगी नहीं। एक्चुअली क्या है, लॉजिक में दूसरा टाइप का होता है, ProTools में आरटीएस होता है और इसमें डी DLL होता है। तो ये जो प्लगइन्स है इसको दिखाना पड़ता है। तो नॉर्मली पहले हम लोगों को ढूंढना पड़ेगा किधर है प्लगइन्स, मतलब हम लोग तो इंस्टॉल कर देते हैं, नेक्स्ट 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 करके हम लोग इंस्टॉल कर देते हैं, मगर इंस्टॉलेशन का टाइम पर हम लोग देखता नहीं है किधर वो इंस्टॉल हो रहा है। बाय डिफॉल्ट जो इंस्टॉल होता है प्रोग्राम फाइल के अंदर ही होता है, मगर आ, ये सी प्रोग्राम फाइल अगर एक सौ एटी सिक्स का अंदर भी हो सकता है, 86 उसका अंदर स्टेनबर्ग का भी अंदर हो सकता है, स्टेनबर्ग का अंदर VST plugins का अंदर भी हो सकता है, नहीं तो इसको छोड़ के प्रोग्राम फाइल का अंदर जो VST plugin है उसका अंदर भी हो सकता है। मतलब हम लोगों को ढूंढना पड़ेगा किधर है, और नहीं तो जब हम लोग इंस्टॉल कर रहे हैं तब सही तरीके से हम लोगों को देख के इंस्टॉल करना पड़ेगा किस जगह पर इंस्टॉल हो रहा है, तो ये पहले देखना पड़ेगा। तो हो गया, तो इंस्टॉल हो गया, आप लोग देख लिया है प्रोग्राम फाइल 86 स्टेनबर्ग VST plugins के अंदर ये फाइल है, DLL फाइल है। तो बाय डिफॉल्ट वो आ जाना चाहिए, बाय डिफॉल्ट आ जाना चाहिए। किस लिए? जब हम लोग Nuendo और Cubase ओपन कर देते हैं तब वो स्टेनबर्ग फोल्डर VST के अंदर रहता है, मतलब उसके लिए अलग से कोई करना नहीं, जरूरत नहीं पड़ता है। अगर प्रोग्राम फाइल VST plugins के अंदर होगा, मतलब ये जो नीचे का पाथ हम हम लोग बोला है सी प्रोग्राम फाइल x86 उसके अंदर VST plugins, ये बाय डिफॉल्ट लोड नहीं होता है। तो ये ये बाय डिफॉल्ट लोड नहीं होने से क्या होता है, हम लोगों को Cubase से दिखाना पड़ता है जो इसका नॉर्मली इसका जो लिंक किधर है, मतलब इसका जो DLL किधर है। तो हम लोग पहले देख लेते हैं सी प्रोग्राम फाइल्स के अंदर, सी प्रोग्राम फाइल 86 के अंदर VST plugins के अंदर प्लगइन्स क्या क्या है। देखिए इतना सारा प्लगइन्स है, ये सब लोड होता है, इसके अंदर ही लोड होता है। तो वेव्स हुआ है, कॉन्टैक्ट हुआ है, कॉन्टैक्ट DLL हुआ है। तो ये हम लोग अगर इसको ना, अगर नहीं दिखाएगा तो कॉन्टैक्ट प्लेयर आएगा नहीं। तो इसको कैसे हम लोग दिखाएंगे, डिवाइस में जाना पड़ेगा, उसके बाद प्लगइन इंफॉर्मेशन में जाना पड़ेगा, उसके बाद V S T two X plugin path पहले आप लोग देख लीजिए, इसमें इधर इधर का कोई लिस्ट आप लोगों को मिलेगा, जैसे कि जो VST अभी हम लोगों को पास है वो VST का लिस्ट हम लोगों को मिलेगा। तो हम लोग इधर से देख सकते हैं, नहीं तो हम लोग ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ऑलरेडी चार पांच पाथ तो ऐड है ही। ये VST 2 का है, ये VST plugin program file VST plugins है। उसके बाद देखिए प्रोग्राम फाइल थर्टी सिक्सटी फोर bit का VST plugin है। इसके बाद program file x eighty six short systems का है। इसके बाद स्टेनबर्ग VST सब कुछ दिखा हुआ है। अगर हम इसको ऑफ कर देंगे, इसको अगर रिमूव कर देंगे तो हम लोगों को जितना सारा फाइल्स, मतलब जितना सारा DLL इसके अंदर है वो कॉन्ट वो, वो Cubase से हट जाएगी। वो Cubase से हट जाएगी, मतलब उसका इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगा और इस इधर आप लोगों को दिखेगा भी नहीं।
अभी आते हैं क्या, जिसका पास Cubase जिसका पास कॉन्टैक्ट फाइव है सिक्स करना चाहते हैं। तो देखिए Kontakt five to Kontakt six क्यों करना चाहते हैं, फाइव और सिक्स के अंदर अंतर क्या है। कुछ कुछ वी एस टीज है, कुछ कुछ कॉन्टैक्ट लाइब्रेरी है जो सिक्स में ही चलता है, फाइव में चलता नहीं है। फाइव में डालोगे तो होगा नहीं। फाइव का हम दिखाते हैं, हम बोल दे रहे हैं, जैसे कि हम कॉन्टैक्ट का ये जो लाइब्रेरी है, ऑफिशियल लाइब्रेरी जो है, इसको थोड़ा सा नीचे नामाते, ये जो ये जो है कॉन्टैक्ट इंस्ट्रूमेंट्स जो है, बहुत अच्छे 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 इंस्ट्रूमेंट्स है। तो इसके अंदर इसका ये जो पूरा है, ये ये लाइब्रेरी का एक फाइव पॉइंट एट पॉइंट वन अगर नहीं होगी तो ये चलेगा नहीं, और ये फाइव पॉइंट एट पॉइंट वन में अगर चलेगा तो सिक्स में भी चलेगा और सिक्स पॉइंट टू पॉइंट टू में भी चलेगा। तो हम लोगों को कुछ कुछ नॉर्मली जो अभी लाइब्रेरी निकल रहा है वो लाइब्रेरी को ऐड करने के लिए सिक्स प्लेयर लगेगा, सिक्स प्लेयर लगेगा और ये ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों टाइप का इंस्टॉलेशन होता है। तो अभी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, बेसिकली जिसका पास फाइव है वो तो पहले अनइंस्टॉल कर देना पड़ेगा, ठीक है। एक ही साथ दो दो नहीं रह पाएगा, एक ही साथ दो अगर रह, रहेगा तो आप लोगों को क्या होगा, Cubase से आप लोगों को फाइव खुलेगा और दूसरा जगह से दूसरा जगह से आप लोगों को मतलब नॉर्मली जो स्टैंड अलोन मोड है स्टैंड अलोन मोड में आप लोगों को टेन मिलेगा, सिक्स मिलेगा। तो आ, हम बोलना यही चाहते हैं, अगर हम लोग Cubase का अंदर से इसको खोले तो हम लोगों को वर्जन आएगा फाइव पॉइंट एट पॉइंट वन, अगर हम बाहर से खोले तो उसका वर्जन आएगा सिक्स, मतलब वो आप लोगों को दिखाना पड़ेगा। तो इसीलिए क्या करना पड़ेगा, बेसिकली हम लोगों को कॉन्टैक्ट को अनइंस्टॉल कर देना पड़ेगा पुराना वर्जन। तो पहले आप आप लोग एक फोल्डर बना लीजिए, जिस फोल्डर का नेम होगा कॉन्टैक्ट लाइब्रेरी, कॉन्टैक्ट लाइब्रेरी। इसके अंदर जितना सारा फाइल्स है सब डालिए, फोल्डर का साथ साथ डालिए। जैसे कि हम दिखा देते हैं, जैसे कि हम छोटा सा एक आ, आप लोगों को बोल दे रहा है। तो देखिए ये जो है कॉन्टैक्ट का ये जो लाइब्रेरी थ्री, हम हम ये अलग अलग करके फोल्डर रखा है, फोल्डर में रखा है। तो फोल्डर में रख दिया है। उसके बाद हम लोग कॉन्टैक्ट फाइव को अनइंस्टॉल कर देंगे। कॉन्टैक्ट फाइव अनइंस्टॉल कर देने के बाद वो पूरा हट जाएगी, keyboard मतलब हम लोगों को कंप्यूटर से हट जाएगी। तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद रीस्टार्ट करेंगे। एक बार रीस्टार्ट करने के बाद हम लोग फिर से दोबारा कॉन्टैक्ट सिक्स को इंस्टॉल करेंगे। कॉन्टैक्ट सिक्स का जो इंस्टॉलेशन हम पहले बोल चुके हैं ऑलरेडी, वो थोड़ा वीडियो देख लीजिएगा। कॉन्टैक्ट सिक्स इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को करना क्या पड़ेगा, डीबी मतलब कॉन्टैक्ट हम इधर से बाहर से भी खोल सकते हैं।
हम इधर से भी दिखाते हैं। ये जो डेटाबेस है, डेटाबेस डीबी ऑप्शंस जो है इसका अंदर आप लोगों को दिखा देना पड़ेगा, मतलब ऐड करके जो फोल्डर आपने बनाया है कॉन्टैक्ट लाइब्रेरी बोल को, कॉन्टैक्ट लाइब्रेरी फोल्डर को ऐड सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके ओके कर दो। उसके बाद आप लोगों को अपडेट करना पड़ेगा। अपडेट हो जाने के बाद लाइब्रेरी के अंदर जाना पड़ेगा, मैनेज लाइब्रेरी में क्लिक करना पड़ेगा और ऐड लाइब्रेरी करके आप लोगों को लाइब्रेरी ऐड करना पड़ेगा। तो जब भी लाइब्रेरी ऐड हो जाएगी तब भी आप लोगों को उधर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, one library has been added, two library has been added, ऐसा ऐसा करके आज टू लाइब्रेरी नहीं, सभी सभी में ही वन एक साथ आप लोग दिखा नहीं सकते हो। अगर आपका पास दस लाइब्रेरी है तो दस लाइब्रेरी टेन टाइम्स आप लोगों को करना पड़ेगा, मतलब दस बार आ, कोशिश करना पड़ेगा, कोशिश नहीं है दस बार उसको दिखाना पड़ेगा। नंबर वन एक बार हो गया, नंबर टू दो बार हो गया, नंबर थ्री थर्ड टाइम हो गया। तो ऐसा करके आप लोगों को दिखाना पड़ेगा। इसके बाद ही कॉन्टैक्ट जो सिक्स हमने लो हम लोग लोड किए हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है। नॉर्मली ये जो C program file VST plugins के अंदर ही रहता है। C program file VST plugins के अंदर ये जो आ, दिखाते हैं VST PLUGINS के अंदर इधर क्या दिखा रहा है, कॉन्टैक्ट फाइव दिखा रहा है, तो वो ओनली कॉन्टैक्ट बोल के दिखेगा, कॉन्टैक्ट डॉट DLL बोल के दिखेगा, वही है DLL फाइल। तो वो DLL फाइल अगर हम लोग दिखा देंगे तो Cubase में आ, उसका जो 32 बिट है, मतलब आ, जब इंस्टॉलेशन होता है तब 64 और 32 बिट एक साथ ही हो जाती है। और टेन में तो ठीक है, टेन में आ जाएगी ऑटोमेटिकली, फिर भी दिखाना पड़ता है, और फाइव में आ, आप लोग दिखाओगे तो आ जाएगी। तो ये सबसे बड़ी बात है, ये बहुत लोग मुसीबत में है, तो इसको थोड़ा सा देख के हमको चैनल में ही नीचे में बोलिए जो क्या हो रहा है, आप लोगों को ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो उसका क्या एरर दिखा रहा है तो स्क्रीनशॉट हमको भेज दीजिएगा हमारा व्हाट्सएप नंबर में। कॉल मत करिए, हमको व्हाट्सएप में व्हाट्सएप करिए, हम सभी का आंसर देते हैं और व्हाट्सएप में ही हम आंसर देंगे, क्योंकि हम फ़ोन पे नहीं बातें करेंगे, तो हम आंसर दे देंगे किस लिए ये प्रॉब्लम हो रहा है। अगर हो सके तो हम इसके ऊपर और भी एक ट्यूटोरियल दे देंगे। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.